हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? मैं हूँ रश्मि वोरा और मैं फिर से आपका स्वागत करती हूँ अपने चैनल Law Notes Academy में। फ्रेंड्स, आज मैं आपको जो बताने जा रही हूँ टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत अच्छा टॉपिक है। Indian Evidence Act 1872 में रेलिवेंसी ऑफ फैक्ट्स से रिलेटेड आप बहुत सारे सेक्शंस पढ़ेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो रेलिवेंसी ऑफ फैक्ट्स जो है वो सेक्शन 5 से लेकर 55 तक बताया गया है। Relevancy of facts section 5 से 55 तक बताया गया है Indian Evidence Act में। उसी के अंदर आपको बहुत सारे इंपॉर्टेंट सेक्शंस पढ़ने को मिलेंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, क्वेश्चन है जो एग्जाम में आता है रेलिवेंसी ऑफ फैक्ट्स से रिलेटेड। तो इस 5 से लेकर 55 सेक्शन के बीच में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है distinction between admission and confession. तो एक टॉपिक जब ये आएगा Admission and Confession, Confession का मतलब कि एडमिशन्स कैसे होते हैं इसके अंदर और कन्फेशंस कौन और कैसे लेता है। तो ये टॉपिक आपको सेक्शन 17 से लेकर सेक्शन 30 तक पढ़ने को आपको मिलेगा, ठीक है। एडमिशन्स जो है वो सेक्शन 17 से 23 तक दिए गए हैं Indian Evidence Act में, और जो Confession होता है जो एक्यूज्ड करता है वो सेक्शन 24 से 30 में दिए गए हैं। तो चलिए मैं आपको इनका बीच का एक बेसिक डिफरेंस बताती हूँ ताकि इन दोनों को आपको समझने में बहुत ईजी हो जाएगा, आसानी से आप इसको याद कर लेंगे। और एक्चुअली है क्या Admission और Confession जो है CrPC से भी रिलेटेड है, CPC से भी रिलेटेड है और Evidence Act से तो है ही, क्योंकि ये तीनों सब्जेक्ट्स जो हैं CPC, CrPC और Evidence Act, ये तीनों इंटर रिलेटेड हैं। जब भी पढ़ने बैठे आप इन तीनों को साथ-साथ पढ़ेंगे, इनके सेक्शंस, इसका सेक्शन उसमें, उससे रिलेट, उसमें किस सेक्शन से रिलेट कर रहा है, और CrPC का एविडेंस से और एविडेंस का CPC से, मतलब कौन सा सेक्शन किससे रिलेट कर रहा है, तो कोरिलेट करके आपको पढ़ना पड़ेगा, तो आपको इजीली तीनों सब्जेक्ट समझ में आ जाएँगे। तो मैं अभी आपको एक शॉर्ट वीडियो में ये समझा रही हूँ कि Admission और Confession का मीनिंग क्या होता है, ठीक है फ्रेंड्स। एडमिशन्स जो है वो से-, ए, Indian Evidence Act में 17 से 23 सेक्शंस तक बताए गए हैं और जो कन्फेशंस हैं वो 18 से लेकर 30 तक बताए गए हैं, ठीक है फ्रेंड्स। 24 से सॉरी 30 तक बताए गए हैं। फिर एडमिशन्स में क्या होता है? एडमिशन्स का मीनिंग होता है it is, it means voluntary acknowledgement as to the truth of fact. Admissions के अंदर Admission का मतलब होता है, Admission वर्ड बना है एडमिट करने से, एडमिट से Admission बना है। एडमिट का मतलब होता है कि मानना, कि हाँ ये बात को मैं मानता हूँ, इस बात को मैं एक्सेप्ट करता हूँ कि हाँ ये मैंने किया है, ठीक है। तो Admission इसीलिए एडमिट से बना है कि हाँ ये मैं अपनी गलती मानता हूँ। तो ये जो होता है, जो गलती मानता है, बोल रहा है, तो वो वॉलेंट्री एक्नॉलेजमेंट उसको कहा जाता है कि हाँ मैं मान रहा हूँ। वॉलेंट्री का मतलब अपने आप से उस बात को मानना, साबित करना, बोलना, हाँ अपनी जिम्मेवारी लेना कि हाँ ये काम मैंने किया है। तो इसलिए Admission का बोला जाता है कि it means voluntary acknowledgement as to the truth of fact, सच्चाई अपने आप से बताना, ठीक है, कि ये सच है, ये फैक्ट, ये तथ्य है, यही इसकी सच्चाई है, ये मैं मानता हूँ, ठीक है। और एडमि और Confession में क्या होता है, it means statement made by an accused admitting his guilt. जो Confession होता है ये एक स्टेटमेंट होती है जो कि एक्यूज्ड यानी कि जो जिसके ऊपर केस चल रहा है, जिसको आप अपराधी बना रहे हैं, मतलब अभी अपराधी नहीं, घोषित नहीं हुआ है, मतलब जिस पे अभी केस चल रहा है, वो एडमिट करता है, मतलब वो मानता है कि हाँ मैंने ये जुर्म किया है, मेरा अपराध है, ठीक है। तो एक सबसे बेसिक डिफरेंस अभी आपको पता चलेगा, मैं पहले ही बता देती हूँ कि एडमिशन्स जो होते हैं वो सिविल केसेस में होते हैं और Confessions जो होते हैं क्रिमिनल केसेस में होते हैं। इसी से आपको समझ में आएगा जल्दी से कि इसमें Admission में उन्होंने वॉलंटरी एक्नॉलेजमेंट किया कि हाँ ये काम मैंने किया है, इसमें कोई ज़रूरी नहीं है कोई क्राइम को लेकर ही हो, सिविल बातों को लेकर भी, किसी चीज़ की भी एक्नॉलेजमेंट को लेकर है, ठीक है Admission. लेकिन Confession जो होता है वो हमेशा एक एक्यूज के द्वारा ही किया जाता है और ये एक स्टेटमेंट दी जाती है उनके द्वारा, चाहे वो कोर्ट में हो, चाहे पुलिस स्टेशन में हो, मजिस्ट्रेट के सामने हो, कहीं पे भी हो, ठीक है। तो ये एडमिट करना वो एक अपराध जिसके ऊपर आपने साबित करने के लिए केस चल रहा है, वो व्यक्ति जब एक बात बोल देता है, लिख लिख देता है या लिखवा देता है सामने सबके कि हाँ ये मैंने अपराध किया है, तो उसको बोलते हैं इस स्टेटमेंट को उसने एक्यूज ने स्टेटमेंट एडमिट की है अपना अपराध। सेकेंड डिफरेंस इसका क्या है, it is defined under section 17 of the Indian Evidence Act. जो Admission की परिभाषा दी गई है, डिफाइंड डेफिनेशन दी गई है, that is given in the section 17 of the Indian Evidence Act 1872। Okay, the next Confession, it is not defined in the act. It means कि ये जो Confession है वो कहीं पे डिफाइन नहीं किया गया है। Admission डिफाइन किया है सेक्शन 17 में, but Confession is not defined anywhere in the Indian Evidence Act. Third point is, the third difference is it is not a conclusive proof. जो Admission है वो कंक्लूसिव प्रूफ नहीं है, ठीक है फ्रेंड्स, Admission कंक्लूसिव प्रूफ नहीं है, बट जो Confession है, judicial confession is a conclusive proof. Judicial confession इसको क्यों कहा गया है? वो इसलिए कहा गया है क्योंकि ये क्रिमिनल केसेस में ही होता है और इसमें जुडिशियल प्रोसीजर्स ही चलते हैं, जुडिशियल कोर्ट के ही सारे प्रोसीजर्स होते हैं और इसमें जैसे ट्रायल वगैरह हो गया, इंक्वायरी हो गया, तो ये सारा क्रिमिनल केसेस में ही होता है। और Confession, जुडिशियल Confession जब लिया जाता है मजिस्ट्रेट के सामने या कोर्ट के अंदर, तो उसे कंक्लूसिव प्रूफ माना जाता है, लेकिन Admission को कंक्लूसिव प्रूफ प्रूफ नहीं माना जाता। The fourth difference is all admissions are not confessions. जितने भी एडमिशंस होते हैं वो Confessions नहीं है। अब कोई कहे कि हाँ ये काम मैंने किया है, तो वो जरूरी तो नहीं है कि वो Confession हो रहा है, वो अपने अपराध को साबित कर रहा है। अब किसी ने कोई चीज़ रखी है किसी की या कोई आ, किसी को कुछ दिया है, तो वो हाँ मैंने दिया है, तो this is Admission, ये Admission है, ये Confession नहीं है, ठीक है ना। हाँ मैंने किसी को कुछ दिया है तो ये कोई अपराध तो नहीं हुआ ना, ये किसी से मैंने कुछ लिया है, ये चीज़ मैंने यहाँ रखी है, ये काम उसने किया है, तो ये सिर्फ Admission है कि हाँ कोई बता रहा है कि हाँ ये इसने किया है, ठीक है। लेकिन जितने भी Confession होते हैं इसके अंदर, वो Confession जितने भी हैं वो सारे एडमिशन्स होते हैं, क्योंकि Confession के अंदर Admission भी इंक्लूड हो गया। जितने भी Confession है, Confession आप गिल्ट के अंदर कर रहे हो, अपने गिल्ट का कर रहे हो, अपराधी अपने अपराध का Confession कर रहा है, हाँ ये अपराध मैंने किया है, तो उसमें एडमिट भी आ गया, Admission भी आ गया और Confession भी आ गया। इसलिए कहा जाता है कि सारे एडमिशन्स Confession नहीं होते, बट सारे Confessions एडमिशन्स होते होते हैं। It is made in civil cases, आ गई वही बात। Admission जो होते हैं वो सिविल केसेस में होते हैं, but it is made, Confession जो होते हैं it is made in criminal cases. Confessions criminal cases में होते हैं, Admission सिविल केसेस में होते हैं। फिर next point is admissions can be made on behalf of another by a stranger और बाय अ स्ट्रेंजर। वही मैंने बोला ना कि अगर जैसे एक एग्जांपल दिया था कि हाँ ये उसने किया है, किसी स्ट्रेंजर ने देखा किसी को कुछ करते हुए, है ना, कुछ एक्सीडेंट करते हुए, मारते हुए या किसी को कुछ करते हुए, तो उसने ये बात बोली है, एडमिशन किया है, हाँ मैंने देखा है कि ये काम उसने किया है, तो वो एडमिट कर रहा है ऑन बिहाफ ऑफ अनदर, किसी और के बिहाफ पे जिसका एक्सीडेंट हुआ है, किसी ने देखा है, कोई कोई आई विटनेस है, ठीक है ना, कोई किसी ने देखा, आंखों देखा, किसी ने कोई बता रहा है, बयान दे रहा है, तो वो Admission होगा किसी और के बिहाफ पे, जिसका एक्सीडेंट हुआ है उसके बिहाफ पे वो बता रहा है कि इसके साथ क्या हुआ था, ठीक है। और बाय अ स्ट्रेंजर कोई अनजान व्यक्ति भी दे सकता है, या जो भी उसके आसपास है कोई जान पहचान वाला, वो भी एडमिट कर सकता है बात को कि हाँ ऐसा हुआ है, ठीक है। तो that's why it is called Confession and anybody can give on the behalf of another और स्ट्रेंजर। कोई स्ट्रेंजर भी दे सकता है, कोई और भी दे सकता है, लेकिन Confession के केस में ऐसा नहीं है। Confession must be made by the accused himself. Confession तो हमेशा जिसने अपराध किया है वही बोलेगा ना कि हाँ ये अपराध मैंने किया है। अपराधी के बिहाफ पे कोई और तो नहीं कह देगा ना ये अपराध मैंने किया है, क्योंकि उसको पता है उसको तो पनिशमेंट मिलेगी, सजा मिलेगी। इसलिए Confession हमेशा क्रिमिनल केसेस में होते हैं और खुद अपराधी के द्वारा या जिसके ऊपर केस चल रहा है, जिसके ऊपर अपराध साबित होना है, the accused himself can must be made by confession must be made by the accused himself. ठीक है, आपको समझ में आ गया होगा Admission और Confession का मीनिंग, डिफरेंस समझ में आ गया होगा। ये सिविल केसेस में, ये क्रिमिनल में, ये Admission की डेफिनेशन 17 सेक्शन में है, लेकिन Admission के से रिलेटेड सारे प्रोविजन 17 से 23 में है और Confession से रिलेटेड सारे 24 से लेकर 30 में है। ये Indian Evidence Act 1872 में बताया गया है और ये रेलिवेंसी ऑफ फैक्ट्स जो कि सेक्शन फाइव, फाइव से 55 में दिए गए हैं उनसे रिलेटेड ही टॉपिक है, Admission और Confessions कैसे किए जाते हैं और कौन करता है। तो I hope आपको आज का टॉपिक समझ में आ गया होगा। अगर कुछ ना समझ आए तो आप मुझे comment box में कमेंट कर लीजिए, और अभी तक आपने मेरा चैनल like और सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, ताकि आपको ऐसे ही और वीडियोस के थ्रू मैं आपको और नोट्स प्रोवाइड करती रहूँ। ठीक है फ्रेंड्स, बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा अगर नहीं की तो। Thank you so much, bye bye for today, good night.